Hello guys and welcome to our channel Computorial In. आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Computorial IN पे। और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं अपनी पाइथन सीरीज का पार्ट सिक्स। जितने भी हमारे स्टूडेंट्स हम लोगों को कंटिन्यूसली फॉलो कर रहे हैं, आप लोगों को पता होगा कि अभी हमारे चैनल पे एक प्रॉपर सीरीज चल रही है पाइथन प्रोग्रामिंग के ऊपर, एंड ये उसी सीरीज के एक्सटेंशन में हमारा पार्ट सिक्स है, जहाँ पे आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं स्ट्रिंग्स के बारे में। जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा, अभी हम लोगों ने पार्ट फाइव यानी कि अपनी पिछली वीडियो में डेटा टाइप्स के बारे में डिस्कशन करा था, जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि बहुत सारे डेटा टाइप्स होते हैं, उनका यूज़ कहाँ पर होता है, कैसे यूज़ करते हैं। अगर आपने वो वीडियो अभी तक का नहीं देखा है तो आपको उसका लिंक आई बटन पे मिल जाएगा, या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाकर के वहाँ पे टैप करके उस वीडियो को भी देख सकते हैं। वेल, फटाफट से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आखिरकार ये स्ट्रिंग्स हैं क्या। वेल, इसको स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक का हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो फटाफट से जाइए और सब्सक्राइब बटन को स्मैश कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सो that आपको आने वाले सारे वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें। अब देखते हैं कि भाई ये जो स्ट्रिंग हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं आखिरकार ये क्या है और आखिरकार ये कितना इंपॉर्टेंट है। मैंने इसके लिए ऑलरेडी बहुत सारा कंटेंट यहाँ बोर्ड पर लिखा हुआ है जो मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करने वाला हूँ, और ये सारा का सारा बेसिक कंसेप्ट है। इसके अलावा बहुत सारी और चीज़ें हैं जो हम लोगों को समझनी है। तो चलिए समझते हैं स्ट्रिंग्स क्या है। वेल, जब भी हम लोग बात करते हैं स्ट्रिंग्स की, स्ट्रिंग का जनरल मतलब होता है टेक्स्ट। स्ट्रिंग का मतलब होता है टेक्स्ट। जनरली हम लोग जब अपने नाम की बात कर रहे हैं, अपने एड्रेस की बात कर रहे हैं, या कोई भी ऐसा डेटा जहां पर हमारे पास नंबर्स हैं, लेटर्स हैं और सिंबल हैं, इस टाइप के डेटा को हम लोग बोलते हैं टेक्स्ट डेटा। और इस टेक्स्ट डेटा को रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग यूज करते हैं स्ट्रिंग टाइप का या स्ट्रिंग वैल्यूज का। स्ट्रिंग वैल्यूज में हम लोग सब चीजें इंक्लूड कर सकते हैं। अगर मैं एक स्ट्रिंग की आपको नॉर्मल सी डेफिनेशन दूं तो जरा देखिए स्ट्रिंग की डेफिनेशन क्या होती है। स्ट्रिंग का सिंपल सा मतलब होता है a set of characters. String का मतलब होता है सेट ऑफ कैरेक्टर्स। अगर आप लोग को याद होगा, मैंने आप लोगों को पिछली वीडियो में बताया था इन कैरेक्टर्स में क्या-क्या इंक्लूड होता है, इसको समझिएगा। सारे कैपिटल अल्फाबेट्स, सारे स्मॉल अल्फाबेट्स, सारी डिजिट्स जीरो से लेकर नाइन तक का, एंड सारे के सारे स्पेशल सिंबल्स जिसमें मैथमेटिकल और जनरल एप्लीकेशन वाले सारे के सारे सिंबल्स, सारे के सारे सिंबल्स इंक्लूड हो जाते हैं एंड स्पेसेस भी इंक्लूड हो जाते हैं। तो इन सब चीजों को मिला के जो भी कुछ बनता है इसको हम लोग बोलते हैं स्ट्रिंग। जनरली पाइथन में हम लोग स्ट्रिंग को डिनोट करते हैं या रिप्रेजेंट करते हैं डबल कोट्स के थ्रू या फिर सिंगल कोट्स के थ्रू। एंड पाइथन में हम लोग अपने स्ट्रिंग्स को ट्रिपल कोट के थ्रू भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जो हम लोग अदर Programming Languages में यूज नहीं करते थे। तो पाइथन में आप जब भी किसी भी स्ट्रिंग को डिनोट करेंगे आप वहाँ पर ट्रिपल कोट, डबल कोट या सिंगल कोट तीनों का यूज कर सकते हैं। क्या क्या एप्लीकेशन है या क्या क्या चेंजेस हैं उसको हम लोग अभी डिस्कस करेंगे एक एक करके। अब जरा हम लोग थोड़ा सा और कुछ बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल ए बनाया हुआ है जिसके अंदर मैंने एक वैल्यू स्टोर करी है पाइथन। अगर आप इस सोर्स कोड से देखें तो आपको यहाँ पर एक छोटा सा कोड दिखेगा, ये इतना सा हमारे पास एक कोड सेगमेंट है, एक छोटा सा प्रोग्राम मैंने देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। इस प्रोग्राम में अगर आप ध्यान से देखें तो मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल ए के अंदर स्टोर करी है वैल्यू पाइथन, जिसको आप या तो डबल कोट्स के साथ इस तरीके से या फिर आप सिंगल कोट्स के साथ इस तरीके से भी लिख सकते हैं। जब भी आप अपने पाइथन में किसी भी वेरिएबल के अंदर एक स्ट्रिंग को स्टोर करते हैं तो आप वहां पर डबल कोट्स या सिंगल कोट्स या ट्रिपल कोट्स का यूज करते हैं। लेकिन जो स्ट्रिंग्स होती हैं देखिए ये कुछ इस तरीके से जाके मेमोरी में स्ट्रिंग होती हैं, स्टोर होती हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को लास्ट टाइम में बताया था कि जो स्ट्रिंग है ये क्या है, ये एक सीक्वेंस्ड डेटा टाइप है। तो यहाँ पे क्या होता है, हर एक एलिमेंट सीक्वेंशियली देखिए एक के बाद एक मेमोरी सेल्स में जाके स्टोर हुआ है एंड यहाँ पे हर एक एलिमेंट के पास अपना एक इंडेक्स होगा। ये जो मैंने यहाँ पे zero one two three four five लिखा हुआ है, इसको हम लोग बोलते हैं अपने एलिमेंट्स का इंडेक्स। ये इंडेक्स क्या करते हैं भाई, इन इंडेक्स के थ्रू हम लोग अपने एलिमेंट्स को स्ट्रिंग में कॉल कर सकते हैं, ठीक है। ये इंडेक्स हमारे इन हर एक एलिमेंट का एक प्रॉपर पोजीशन बता रहे हैं हमारे पाइथन में या किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में। पाइथन में हम लोग दो तरीके के इंडेक्सेस लिखते हैं। एक तो आप लोगों को दिख रहा होगा मैंने यहाँ पे लिखा है जीरो से फाइव, और एक मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है रिवर्स सीक्वेंस में माइनस सिक्स से लेकर के माइनस वन तक का, ठीक है। तो ये जो जगह वाला हम लोगों ने लिखा हुआ है इंडेक्स, इसको हम लोग बोलते हैं फॉरवर्ड इंडेक्सिंग, because हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम लोग अपने स्टार्टिंग पॉइंट से लेकर एंडिंग पॉइंट तक का जा रहे हैं। वहीं पे जब हम लोग पीछे से लेकर के आगे तक का आएंगे, इसको हम लोग बोलते हैं बैकवर्ड इंडेक्सिंग। तो इस तरीके से हम लोग पाइथन में दो टाइप की इंडेक्सिंग करते हैं अपने वेरिएबल्स को कॉल करने के लिए, अपनी वैल्यूज को कॉल करने के लिए एक स्ट्रिंग में से, जिसमें हम लोग यूज करते हैं फॉरवर्ड इंडेक्सिंग यानी जीरो से लेकर फाइव तक का, एंड बैकवर्ड इंडेक्सिंग में हम लोग यूज करते हैं माइनस वन से लेकर के जो भी हम लोगों का लेंथ रहेगा उसके अकॉर्डिंग। अब देखिए जरा ये इंडेक्सिंग हुई कैसे होगी। जैसे आपने वेरिएबल ए में स्टोर करा होगा कीवर्ड पाइथन को, तो ये पाइथन क्या हुआ होगा भाई, यहाँ पे जितने भी कैरेक्टर्स थे सारे के सारे कैरेक्टर्स एक एक कैरेक्टर एक एक मेमोरी सेल में जाके स्टोर हो गया होगा। एंड पाइथन ने क्या करा, इन मेमोरी सेल्स को इजीली फेच करने के लिए इन सारे मेमोरी सेल्स के अंदर एक इंडेक्स स्टोर कर लिया, इनको डिनोट कर दिया इन इंडेक्सेस के थ्रू। अब जब भी आपको इनमें से किसी भी वैल्यू को कॉल करना है, आप क्या करेंगे, आप इस वेरिएबल के साथ में इस इंडेक्स को कॉल करेंगे। कैसा नोटेशन रहेगा जरा मैं आपको इसको लिख के दिखाता हूँ। अब चलिए सपोज करते हैं कि अगर आपको यहाँ से इंडेक्सेस के थ्रू वैल्यूज को कॉल करना है, सपोज करिए मुझे यहाँ पर इस पी वाले एलिमेंट को कॉल करना था, तो उसके लिए मैं लिखूंगा ए जीरो, ठीक है। अब इस ए जीरो का मतलब क्या हो गया, ये जो ए है ये यहाँ पे क्या है भाई, एक स्ट्रिंग का वेरिएबल है, एंड जैसे ही मैंने इसके साथ में एक इंडेक्स पास करा जीरो, तो मतलब क्या हुआ भाई, इस वाले वेरिएबल में जीरोथ इंडेक्स में लिखी हुई वैल्यू को प्रिंट कर दो। तो पाइथन इसके लिए जो हम लोग को वैल्यू रिटर्न करेगा वो होगा पी, ठीक है। जो इसके लिए वैल्यू रिटर्न में आएगी वो होगी हमारे लिए यहाँ पे पी, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हम लोग अपने वेरिएबल्स के साथ में रेक्टेंगुलर ब्रैकेट्स के अंदर में इंडेक्स लिख करके अपने इन एलिमेंट्स को कॉल कर सकते हैं। यहाँ पे दो तरीके से हम लोग अपने एलिमेंट्स को कॉल करते हैं। पहला तो हमारे पास टेक्निक है फॉरवर्ड इंडेक्सिंग का, और सेकंड हमारे पास यहाँ पे टेक्निक है बैकवर्ड इंडेक्सिंग का। अब जरा देखिए क्या होता है भाई, अगर मैं बात कर रहा हूँ एलिमेंट्स की और मैंने यहाँ पे देखिए नॉर्मली लिखा हुआ था zero one two three four five six, इसको हम लोग बोलते हैं फॉरवर्ड इंडेक्सिंग। तो अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ A zero, A one, A two, A three, A four and A five. अब आपको यहाँ पे एक चीज याद रखनी है, अगर आपकी स्ट्रिंग में एन लेंथ है, अगर आपकी स्ट्रिंग की जो लेंथ है वो एन है, तो फॉरवर्ड इंडेक्सिंग के केस में जो आपका लास्ट कैरेक्टर होगा वो होगा ए एन माइनस वन पे, ठीक है। एंड जो आपका फर्स्ट कैरेक्टर होगा वो होगा ए जीरो पे। या फिर अगर मैं बात करता हूँ बैकवर्ड इंडेक्सिंग की, तो देखिए बैकवर्ड इंडेक्सिंग में हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे हम लोग लास्ट वाले कैरेक्टर को काउंट करते हैं माइनस वन, उसके पहले वाले को माइनस टू, उसके पहले वाले को minus three and then minus four, minus five, sorry, and then minus six. तो आपको याद रखना है फॉरवर्ड इंडेक्सिंग के केस में लास्ट कैरेक्टर हमारा होगा ए एन माइनस वन, लेकिन हमारा लास्ट कैरेक्टर बैकवर्ड इंडेक्सिंग के केस में हो जाएगा ए माइनस वन। वहीं पे अगर मैं बात कर रहा हूँ हमारे फर्स्ट कैरेक्टर की स्ट्रिंग की, तो जो हमारा फर्स्ट कैरेक्टर होगा स्ट्रिंग में फॉरवर्ड इंडेक्सिंग के केस में वो होगा जीरो, लेकिन बैकवर्ड इंडेक्सिंग के केस में वो होगा ए माइनस एन, जहाँ पे जो एन है ये हमारी लेंथ है गिवन स्ट्रिंग की। जैसे कि अगर आप यहाँ पे देखेंगे हमारी स्ट्रिंग की लेंथ जो है वो सिक्स कैरेक्टर्स की है, तो जहाँ पे इंडेक्सेस आए हैं वो आए हैं जीरो से लेके फाइव तक का फॉरवर्ड के केसेस में एंड बैकवर्ड के केसेस में ये आए हैं। अगर मैं इंडेक्सेस पर लिखी हुई वैल्यू की बात करूंगा तो ये जो ए जीरो या जो ए सिक्स होगा ये पॉइंट कर रहा होगा वैल्यू पी को, ए वन या ए माइनस फाइव पॉइंट कर रहा होगा वाई को, ए टू या ए माइनस फोर पॉइंट कर रहा होगा टी को, ए थ्री या ए माइनस थ्री पॉइंट कर रहा होगा यहाँ पे आपके एच को, एंड ये पॉइंट कर रही होगी वैल्यू ओ को, एंड जो लास्ट वैल्यू है जो कि है ए फाइव या फिर ए माइनस वन, ये पॉइंट कर रही होगी एन को। तो कुछ इस तरीके से आपकी हर एक स्ट्रिंग में आप इंडेक्सिंग का यूज करके अपने एलिमेंट्स को कभी भी बीच में फेच कर सकते हैं। लेकिन आपको एक चीज याद रखनी है, मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था, स्ट्रिंग में हम लोग वैल्यूज को अपडेट नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ पे आप वैल्यूज को बीच में मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं डायरेक्टली। उसके लिए हमारे पास कुछ अदर टेक्निक्स अवेलेबल हैं। तो अब चलिए इसके बाद हम लोग अपने अगले कंसेप्ट को देखते हैं। अब इसके बाद जो हमारे लिए नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट चीज बन जाती है वो बन जाता है हमारे इन स्ट्रिंग की लेंथ के बारे में समझने का कंसेप्ट। हमारे पाइथन में जब भी हम लोगों को स्ट्रिंग की लेंथ काउंट करनी है तो देखिए लेंथ का मतलब क्या होता है, लेंथ का मतलब होता है नंबर ऑफ कैरेक्टर्स। स्ट्रिंग में कितने कैरेक्टर्स हैं ये आप कैसे कंसीडर करेंगे। सपोज करिए आपने यूजर से एक स्ट्रिंग एंटर करवाई है जिसके बारे में आपको पहले से नहीं पता है, तो आप वहां पे इंडेक्सिंग कैसे करेंगे अगर आपको लेंथ नहीं पता है तो। तो पाइथन ने हमारे इस काम को बड़ा आसान कर दिया है भाई। पाइथन में एक लेन नाम का मेथड है, एल ई एन नाम का एक मेथड है, अगर आप इस एल ई एन मेथड के अंदर कोई भी स्ट्रिंग वेरिएबल पास कर देंगे तो ये आपको बता देगा कि उस पर्टिकुलर स्ट्रिंग की लेंथ कितनी है। जैसे कि हमारे केस में सॉरी मैंने यहाँ पे ए पास करा है, ए में पाइथन स्टोर था तो इसकी लेंथ होगी टोटल सिक्स कैरेक्टर्स की, ठीक है। तो आप इस वैल्यू को किसी न्यूमेरिक वेरिएबल में स्टोर कर सकते हैं एंड बाद में आप इंडेक्सिंग वाले कंसेप्ट में फॉर लूप के साथ में इसको यूज कर सकते हैं वैल्यूज को कॉल आउट करने के लिए। तो ये तो हो गया हमारा एक सिंपल सा कंसेप्ट जहां पे मैंने आपको बताया कि हम लोग किस तरीके से लेंथ फंक्शन का यूज करेंगे और अपने इन वैल्यूज को यहाँ पे फेच करेंगे। अब हम लोग समझते हैं कि हम लोग अपने स्ट्रिंग्स को प्रिंट कैसे कराएंगे और फिर मैं आपको बताऊंगा कि हम लोग अपनी स्ट्रिंग का इनपुट कैसे लेंगे यूजर से। तो चलिए देखते हैं भाई जरा डिस्प्ले पे हम लोग अपनी। वेल, अब हम लोग देखने जा रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट कि भाई हम लोग अपनी इन स्ट्रिंग्स को प्रिंट कैसे कराएंगे। तो जरा आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, मैंने ऑलरेडी उसके लिए कोड लिखा हुआ है। सपोज करिए हमारे पास एक वेरिएबल ए था जहाँ पे ये एक पाइथन नाम की स्ट्रिंग स्टोर है। आप इसको डायरेक्टली प्रिंट फंक्शन के साथ यूज कर सकते हैं। जैसे ही आप इसको डायरेक्टली प्रिंट फंक्शन के साथ में यूज करेंगे, ये वेरिएबल ए क्या करेगा, उठा के पूरी की पूरी स्ट्रिंग को एज it is print कर देगा। ये देखिए आपके आउटपुट में कुछ ऐसी स्ट्रिंग आ जाएगी। और अगर आप मान के चलिए अगर आपको एलिमेंट्स को एक एक करके प्रिंट करना है, आप इन सारे एलिमेंट्स को सेपरेटली प्रिंट करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे कुछ इस तरह से प्रिंटिंग कर सकते हैं। आप यूज करेंगे फॉर लूप का, एंड फॉर लूप का एक यहाँ पे बहुत ही बढ़िया मैं आपको रोल दिखाऊंगा। आप डायरेक्टली लिखेंगे फॉर लूप के साथ में x in a. X in a का मतलब क्या हो गया, ये जो ए है ये आपका स्ट्रिंग वेरिएबल है, ठीक है। ये जो एन है ये एक मेंबरशिप ऑपरेटर है। अगर आपको याद हो ऑपरेटर्स वाली वीडियो, अगर आपने नहीं देखी हो तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड ये जो एक्स है, ये एक्स हम लोगों ने यहाँ पे एक वेरिएबल यूज करा है। अब पाइथन क्या करेगा भाई, फॉर लूप क्या करेगा, एक एक करके इस वाली क्या बोलते हैं स्ट्रिंग के वैल्यूज को इस एक्स में स्टोर कराएगा एंड बाद में इसको हम लोग प्रिंट कर देंगे। एंड यहाँ पे हम लोग देखिए ट्रांसवर्सिंग की टेक्निक यूज कर रहे हैं, जिसके थ्रू हम लोग क्या कर रहे हैं, लाइन गैपिंग प्रिंट कर रहे हैं। अगर आप यहाँ पे लाइन गैपिंग ऐसे प्रिंट नहीं करना चाहते हैं तो आपको पता होगा बाय डिफॉल्ट जो पाइथन का प्रिंट फंक्शन होता है वो ऑलरेडी लाइन गैप्स को जनरेट करता है। आप इसको डायरेक्टली ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो भाई अगर आप इसको इस तरीके से प्रिंट करेंगे तो क्या होगा, ये एक एक कैरेक्टर करके प्रिंट करेगा सेपरेट इंडिविजुअल लाइंस में। तो हम लोग इस तरीके से अपनी स्ट्रिंग को कैरेक्टर वाइज भी प्रिंट करवा सकते हैं, जहां पे हम लोग क्या कर रहे हैं, फॉर लूप के थ्रू अपने वेरिएबल एक्स के अंदर एक एक कैरेक्टर को स्टोर करके फिर प्रिंट करवा रहे हैं, या फिर आप डायरेक्टली स्ट्रिंग वेरिएबल को प्रिंट के अंदर पास करके पूरी की पूरी स्ट्रिंग को एक साथ भी प्रिंट करवा सकते हैं। तो ये हमारे पास दो टेक्निक्स थे हमारी स्ट्रिंग्स को प्रिंट कराने के। I guess आपको ये दोनों टेक्निक समझ में आई होंगी। अगर आपको ये टेक्निक समझ में आ गई है तो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे कि हम लोग पाइथन में स्ट्रिंग्स को इनपुट कैसे करवाएंगे और क्या-क्या ऑपरेशंस हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं। तो चलिए भाई आगे देखते हैं। तो गाइस अब हम लोग देखने वाले हैं कि हम लोग इनपुट कैसे कराएंगे या और भी बहुत सारे अलग-अलग कंसेप्ट्स को। तो चलिए फटाफट से भाई देखते हैं।
अब अभी तक का हम लोग जितने भी सिनेरियो की बात कर रहे थे, आपने देखा था मैंने क्या करा था, वेरिएबल ए के अंदर मैं पहले से एक स्ट्रिंग को स्टोर कर लिया था। बट रियल लाइफ सिनेरियो में ऐसा नहीं होता है। रियल लाइफ सिनेरियो में हम लोग को यूजर से इनपुट्स लेने पड़ते हैं एंड जब भी आप यूजर से इनपुट लेंगे तो भाई आपको पता ही नहीं है कि यूजर कितनी लेंथ आपको दे देगा वहाँ पे, या यूजर यहाँ पे क्या स्ट्रिंग प्रिंट करने वाला है। तो आप उस इनपुट को कैसे प्रिंट कराएंगे, आप उसके साथ कैसे अलग अलग ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, चलिए उसको हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो अगर आपको यूजर से कोई भी इनपुट लेना है तो मैंने आपको पहले बताया हुआ है कि भाई पाइथन में इनपुट लेना बड़ा आसान है। आप डायरेक्टली एक वेरिएबल लिखेंगे और इक्वल्स टू करके लिख देंगे इक्वल्स टू इनपुट मेथड, और यहाँ पे आप पास कर देंगे एक स्टेटमेंट, जैसे मैंने आप लिख दिया एंटर स्ट्रिंग, काम खत्म। ये जो अभी मैंने यहाँ पे लाइन लिखी है, आपको मैं बता दूं भाई पाइथन में बाय डिफॉल्ट ये जो इनपुट फंक्शन होता है इसका टाइप स्ट्रिंग होता है। तो यहाँ पे यूजर जो भी कुछ टाइप करेगा, फिर वो चाहे कोई नेम हो, कोई नंबर या कोई भी वैल्यू हो, वो नंबर या वो जो वैल्यू होगी वो बाय डिफॉल्ट भाई एज अ स्ट्रिंग टाइप ही आएगी और जाके हमारे इस वेरिएबल ए में स्टोर हो जाएगी। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे कोई ऑपरेशन परफॉर्म करता हूँ कि भाई मान लीजिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ प्रिंट ए, ठीक है, तो ये क्या करेगा, डायरेक्टली उठा के यूजर के इनपुट में यहाँ पे प्रिंट कर देगा। या मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल बी अज्यूम कर लिया, जहां मैंने लिखा b is equals to len of a, तो ये क्या करेगा, हमारे ए की लेंथ को प्रिंट कर देगा। ठीक है, या मान लीजिए मैं यहाँ पे अगर कोई कंडीशन लगा देता हूँ, मैंने बोल दिया if a zero is equals to a minus one, आप इस तरीके से अपनी वैल्यूज को कंपेयर भी कर सकते हैं। ठीक है, then मैंने यहाँ पे लिख दीजिए भाई, सपोज करिए लिख दिया प्रिंट सेम, एंड मैंने यहाँ पे लिख दिया मान लीजिए एल्स डिफरेंट। ठीक है, तो आप इस तरीके से कुछ भी ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं यूजर से इनपुट लेने के बाद इस वेरिएबल ए के ऊपर। अब यहाँ पे क्या होगा भाई, ये बड़े ही आराम से इन सारी वैल्यूज को टैकल कर लेगा। तो हम लोग भाई कुछ इस तरीके से इनपुट्स को ले सकते हैं। अब हमारे पास जो अगला कंसेप्ट है देखिए वो है ट्रैवर्सिंग। अब देखिए ट्रैवर्सिंग का कंसेप्ट क्या कहता है, जब आप इस केस में यहाँ पे प्रिंट कर रहे थे स्ट्रिंग को, तो ये जो स्ट्रिंग थी ये क्या कर रहा था भाई, ये एज it is print कर रहा था। अगर मैं बात करूं हमारे प्रिंट मेथड की, तो ये जो बाय डिफॉल्ट प्रिंट मेथड होता है ये क्या करता है, ये हर बार लाइन चेंज कर देता है। इसका एक बाय डिफॉल्ट मोड है, वो क्या करेगा, आप जितनी बार भी अपने प्रोग्राम में प्रिंट मेथड का यूज करेंगे, आप यहाँ पे एक चीज नोटिस करेंगे कि जैसे ये प्रिंट मेथड कॉल होता है और जैसे ये एंड होने वाला होता है, क्या करता है, इस लाइन के प्रिंट होते ही हमारे कर्सर को नेक्स्ट या न्यू लाइन में शिफ्ट कर देता है। इसका एडवांटेज तो है लेकिन इसका एक लॉस भी है। अब सपोज करिए आपको बहुत सारी वैल्यूज को सेम लाइन में प्रिंट करना है, आपको उनके बाद कोई स्पेशल सीक्वेंस या कोई स्पेशल सिंबल चाहिए, तब वहां पर हम लोग क्या करेंगे, इस केस में हम लोग यूज कर सकते हैं कंसेप्ट ऑफ ट्रैवर्सिंग। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अपने प्रिंट फंक्शन का एक एट्रीब्यूट यूज करते हैं। देखिए इधर हम लोग कैसे लिखेंगे, हम लोग यहाँ पे प्रिंट के अंदर कोई एक स्टेटमेंट पास कर देंगे या कुछ भी पास कर देंगे।
कॉमा लगा के हम लोग यहाँ लिखेंगे एंड, और इस एंड के बाद इस एंड के डबल कोट्स के अंदर हम लोग यहाँ पे जो भी कुछ पास करेंगे, हमारी स्ट्रिंग का जो एंड है या जो हमारी प्रिंट स्टेटमेंट का एंड है वो उस कैरेक्टर से होगा। चलिए जरा इसको एक छोटे से प्रोग्राम से समझने की कोशिश करते हैं फटाफट से। सपोज करिए कि मैंने यहाँ पर एक स्ट्रिंग ले ली, ठीक है, हेलो, और मुझे इसको कुछ इस तरीके से प्रिंट करना है, ठीक है, मुझे इसको कुछ इस तरीके से प्रिंट करने का मन है। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे क्या लगा रखा है, हर एक टर्म के बाद में एक डैश लगा रखा है, ठीक है। तो आप देखिए इसको मैं प्रिंट कैसे करूंगा। तो भाई सबसे पहले तो मैं आपको देखिए फॉर लूप को कॉल कराऊंगा और मैं लिखूंगा for x in a print x. अगर मैं ये काम करता हूं तो यहाँ पे गड़बड़ हो जाएगी। देखिए यहाँ पे गड़बड़ क्या होगी, ये प्रिंट फंक्शन क्या करेगा, हर एक कैरेक्टर को न्यू लाइन में प्रिंट करेगा, लेकिन हम लोगों को हर एक कैरेक्टर को न्यू लाइन में यहाँ पे प्रिंट करवाना नहीं है, तो हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा अलग तरीके से यूज करेंगे इसको। देखिए जरा हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे लगाएंगे एक कॉमा और हम लोग यहाँ पे लिख देंगे end equals to minus, double quotes में देखिए मैंने माइनस पास कर दिया। अब ये क्या करेगा, जैसे ही हमारा प्रिंट फंक्शन एंड होगा तो ये क्या करेगा, एक ये माइनस वाला सिंबल प्रिंट कर देगा। तो अब जब आपको उसका आउटपुट मिलेगा देखिए वो कुछ ऐसे आएगा। पहली बार फॉर लूप चलेगा, ए में से एक कैरेक्टर को पास करेगा एक्स के अंदर में और प्रिंट क्या करेगा, उस कैरेक्टर को प्रिंट कर देगा। फिर ये एक टर्म आ जाएगा यहाँ पे, फिर दूसरी बार ये ऊपर जाएगा, सेकंड कैरेक्टर को पास करेगा, उसको प्रिंट करेगा, फिर एक डैश लगाएगा। थर्ड टाइम चलेगा, नेक्स्ट कैरेक्टर को प्रिंट करके फिर डैश लगाएगा, फिर नेक्स्ट कैरेक्टर को प्रिंट करके डैश लगाएगा एंड फिर लास्ट कैरेक्टर को प्रिंट करके डैश लगाएगा, और इस तरीके से कुछ यहाँ पे एंड हो जाएगा। फाइन, आपको ये कंसेप्ट कितना अच्छा लगा होगा ना कि हम लोग यहाँ पे अपने प्रिंट फंक्शन की जो एंडिंग है उसको भी मॉडिफाई कर सकते हैं by using the concept of traversing. अब इसके बाद हम लोग बात करने वाले हैं दो बड़े ही खास और बड़े ही प्यारे ऑपरेटर्स के बारे में, जो कि है हमारे पास प्लस ऑपरेटर और एस्ट्रिक ऑपरेटर। अब इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है भाई पाइथन में स्ट्रिंग के केसेस पर। जरा देखिए करते क्या है। इस प्लस ऑपरेटर को हम लोग बोलते हैं कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर, इसको हम लोग बोलते हैं कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर, एंड इसको हम लोग बोलते हैं रिपीटिशन ऑपरेटर, इसको हम लोग बोलते हैं रिपीटिशन ऑपरेटर। अब देखिए जरा इन दोनों का मतलब क्या होता है, इसका इस्तेमाल क्या है, जरा एक छोटे से एग्जांपल से हम लोग इसको भी समझते हैं। भाई मान के चलिए हमारे पास दो वेरिएबल थे, एक वेरिएबल था ए जहां पे मैंने एक स्ट्रिंग स्टोर कर रखी थी हेलो, और दूसरा वेरिएबल था बी जहां पे मैंने स्ट्रिंग स्टोर कर रखी थी यूट्यूब।
अब मैं चाहता हूं कि ये जो दोनों वैल्यूज हैं ये मर्ज हो जाएं, ये कंबाइन हो जाएं, ये एक सिंगल वैल्यू में कन्वर्ट हो जाएं, तो हम लोग उसके लिए इस प्लस सिंबल का यूज कर सकते हैं। हम लोग ऐसे लिख सकते हैं c is equals to A plus B, या फिर अगर आप चाहें तो डायरेक्टली ऐसे भी लिख सकते हैं d is equals to A plus B. ये करेगा क्या, जरा इसको समझते हैं हम लोग जरा भी पहले भी यहाँ पे, ठीक है। तो देखिए जो इतना मैंने ये कोड लिखा है यहाँ से लेके यहाँ तक का इस ब्लैक बॉक्स में, ये क्या करेगा भाई, यहाँ पे वेरिएबल ए की वैल्यू थी हेलो, वेरिएबल बी की वैल्यू थी यूट्यूब, और फिर मैंने लिखा c is equals to A plus double quotes plus B. ये क्या करेगा, ये ए और बी के जब एडिशन करेगा तब उनके बीच में एक स्पेस को ऐड कर देगा, और डी वाले में ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो अगर मैं जब सी को प्रिंट करूंगा तो देखिए सी का आउटपुट कुछ ऐसा आएगा, वहां ऊपर नहीं देखते हैं हम लोग। देखिए जब मैं सी को प्रिंट करूंगा तो देखिए सी का आउटपुट कैसा आएगा। अब जरा देखिए अगर मैं इस वाले कोड में सी को प्रिंट करूंगा तो देखिए सी का आउटपुट कैसे आएगा। अगर मैं यहाँ पे सी को प्रिंट करूंगा तो सी के केस में जो वैल्यू स्टोर होगी वो देखिए कुछ ऐसे स्टोर होगी, वो होगा हेलो, फिर बीच में एक होगा स्पेस और फिर लिखा होगा यूट्यूब, एक सिंगल स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो जाएगा। और डी के केस में जो वैल्यू स्टोर होंगी देखिए वो कुछ ऐसे स्टोर होंगी, लिखा होगा हेलो, उसके बाद कोई स्पेस नहीं होगा और डायरेक्टली लिखा होगा यूट्यूब। तो इस कंसेप्ट को हम लोग बोलते हैं कॉन्कैटिनेशन या फिर मर्जिंग ऑफ टू स्ट्रिंग्स। यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, दो स्ट्रिंग्स को मर्ज कर रहे हैं, या फिर इसको हम लोग बोलते हैं कॉन्कैटिनेशन ऑफ स्ट्रिंग्स। अगला है हमारे पास ये एस्ट्रिक सिंबल जिसको हम लोग बोलते हैं रिपीटिशन ऑपरेटर। भाई मान लीजिए आपको आपके टीचर ने एक असाइनमेंट दिया कि एक लाइन को एक हज़ार बार प्रिंट करो या पंद्रह हज़ार बार प्रिंट करो, तो वहां पे हम लोग बार बार प्रिंट फंक्शन का यूज ना करें, इसके लिए हम लोगों ने बनाया है इस एस्ट्रिक ऑपरेटर या फिर रिपीटिशन ऑपरेटर को। अगर सपोज करिए मैं किसी कोड को कुछ ऐसे लिखता हूं, print hello multiplied by A, तो जो इसका आउटपुट आएगा, इसके आउटपुट में अगर मैंने यहाँ पे लिखा है sorry hello multiplied by ten, तो जिसका आउटपुट आएगा उस आउटपुट आउटपुट में जो कीवर्ड हेलो है ये दस बार रिपीट हो जाएगा। इट मीन्स ये दस बार प्रिंट करेगा। तो ये था हमारा एप्लीकेशन इस एस्ट्रिक सिंबल का। आई होप आपको ये दोनों ही दोनों ऑपरेटर्स बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। तो आज की क्लास में हम लोगों ने कुछ बेसिक ऑपरेशंस डिस्कस करे हमारे स्ट्रिंग टाइप के बारे में। अपनी नेक्स्ट क्लास में हम लोग स्ट्रिंग से रिलेटेड बहुत सारे फंक्शंस और बहुत सारे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स को डिस्कस करने वाले हैं, तो प्लीज हमारी नेक्स्ट क्लास को मिस बिल्कुल मत करिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो उस वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। और भाई मैं नोटिस कर रहा हूँ आप लोग वीडियो में कमेंट्स नहीं करते हैं। अगर आपके पास कोई भी क्वेरी है, कोई भी डाउट है या कोई भी प्रोग्राम आप मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं, आप अपनी सारी क्वेरीज हमें कमेंट बॉक्स में बताइए सो that हम लोग उस पर कुछ वीडियोस बना के आपकी हेल्प कर सकें। एंड बहुत जल्दी हम लोग पाइथन के इन सारे कंसेप्ट्स की प्रोग्रामिंग वाली सीरीज भी लाने वाले हैं, जहां पे हम लोग इन सारे कंसेप्ट्स पे प्रोग्राम्स को बनाएंगे एंड आपके साथ डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो ऐसे ही और वीडियोस के लिए हमें फॉलो करिए। Thank you so much guys and stay tuned.